नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट अपडेट चैनल में आप सभी प्यारे दोस्तों का दिल से स्वागत है। आज के इस इम्पोर्टेंट वीडियो में हम बात करने वाले हैं पारस डिफेंस के बारे में। तो यदि आप एक पारस होल्डर हो या आने वाले फ्यूचर में पारस में बाय करना चाहते हैं तो ये वीडियो केवल आपके लिए ही है दोस्तों। तो बने रहे हमारे इस वीडियो के साथ और यदि आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि पारस डिफेंस के हर एक छोटे से भी छोटे अपडेट हम सबसे पहले ही लाते हैं। तो अब बात करते हैं पारस डिफेंस में आज का दिन कैसा रहा। दोस्तों पारस में आज का दिन काफ़ी ही वॉलेटाइल रहा और क्लोज होते होते दोस्तों 1.67 परसेंटेज के हिसाब से पारस प्लस में रहा। दोस्तों लगातार तीसरा दिन है पारस प्लस में रहा है और दोस्तों उम्मीद रखते हैं आने वाले मंडे पे भी फिर से पारस प्लस में ही रहेगा, क्योंकि जिस तरह से दोस्तों वॉल्यूम दिखती है उस तरह से पता लगता है कि जिसने भी पारस में इन्वेस्टमेंट किया है वो अभी होल्ड पर है, वो आने वाले कुछ सालों के बाद अपना प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, क्योंकि पारस जैसा स्टॉक दोस्तों मिनिमम 2000 के लेवल पर ही होना चाहिए। लेकिन जिस तरह से मार्केट में करेक्शन हुआ उसका असर पारस में भी पड़ा। लेकिन अब आने वाले मंडे पे पारस डिफेंस प्लस में रहेगा, ये 100% श्योर है। दोस्तों पारस डिफेंस जब से लिस्ट हुआ है तब से लेकर आज तक पारस डिफेंस के हर एक छोटे से भी छोटे अपडेट मैंने बताई है और मैं जो बोलता हूँ वही होता है। तो दोस्तों पारस डिफेंस की ऐसी इंपॉर्टेंट अपडेट के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना।